नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study exam academy में। मैं एक बार पुनः आपके सामने उपस्थित हूँ। आज 31 अक्टूबर 2020 जो भी करंट अफेयर से क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको मैं हल करवाने की कोशिश करूँगा। यदि आपको भैया वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लाइक करें और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अपने दोस्तों का फ़ायदा हो सके। मैं बार बार कहता हूँ, करंट अफेयर्स आपके सिलेक्शन में मोस्ट ऑफ द रोल रखेगी भैया, क्योंकि करंट अफेयर्स से होता क्या है, जैसे करंट अफेयर्स जब कोई क्वेश्चन करवाता हूँ तो मैं उसके बारे में और अन्य जानकारी भी आपको देने की कोशिश करता हूँ, जिससे आपका कुछ स्टेटिक जीके भी क्लियर हो जाता है और करंट जीके तो है ही साथ में। चलिए आज का सेशन शुरू करता हूं दोस्तों। पहला क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा सोफिया क्या है? हाल ही में चर्चा में रहा सोफिया क्या है? तो हाल ही में चर्चा में रहा सोफिया भैया प्रयोगशाला है, कहाँ की है? अमेरिका की प्रयोगशाला है जिसको नासा द्वारा बनाया गया। ये चर्चा में क्यों रही? देखिए मैंने बोल दिया है, नासा द्वारा अमेरिका में एक प्रयोगशाला बनाई गई जिसका नाम रखा गया सोफिया। ये चर्चा में इसलिए रही कि इस प्रयोगशाला सोफिया ने चंद्रमा पर पानी की खोज की बताई है भैया, पानी की मौजूदगी का पता लगाया, अर्थात मैं कह सकता हूं कि पानी की खोज की है चंद्रमा पर। तो चंद्रमा पर पानी की मौजूदगी का इसने बताया, तो इसके कारण आपके लिए ये इंपॉर्टेंट बन जाएगा। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेगा, हाल ही में चर्चा में रही सोफिया क्या है या सोफिया का संबंध किस देश से है। और इन्होंने क्या किया है, जो चंद्रमा का दक्षिणी ध्रुव है उस दक्षिणी ध्रुव में एक खड्डा है, या उसे खड्डे को अपन वैज्ञानिक भाषा या अंतरिक्ष भाषा में क्रेटर बोलते हैं भैया। खड्डे को क्या बोलते हैं? क्रेटर बोलते हैं। तो मैं बोल दूं कवेलियस, नाम लिख देता हूं मैं आपके सामने दोस्तों, कवेलियस। कवेलियस क्रेटर में पानी की क्या की है, खोज की है कि वहां पानी है भैया, वहां एक नदी भी चलती थी और पानी का एक भराव भी रहता था, इसके कारण ये चर्चा में है। अभी हाल ही में मैंने भैया एक नासा से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन करवाया था, बेनू एस्टेरॉइड। पुनः याद कर रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। बेनू एस्टेरॉइड क्या था भैया? बेनू एस्टेरॉइड, एस्टेरॉइड मतलब क्षुद्र ग्रह। सीधा पूछेगा बेनू क्या है तो आपको आंसर टिक लगा देना, क्षुद्र ग्रह या एस्टेरॉइड है। क्यों चर्चा में रहा? तो बेनू एस्टेरॉइड से अमेरिका ने कुछ साक्ष्य प्राप्त किए हैं और क्षुद्र ग्रह से साक्ष्य प्राप्त करने वाला अमेरिका दूसरा देश बना है। पहला देश जापान था भैया। क्षुद्र ग्रह से साक्ष्य प्राप्त करने वाला अमेरिका दूसरा देश बना है, जबकि पहला देश जापान था। चलिए उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं भैया, दूसरा क्वेश्चन। यदि आपको अच्छा लग रहा है तो एक बार पुनः बोल देता हूं, आपको वीडियो को लाइक करते रहना है और अपने दोस्तों में शेयर करते रहना है और अपना एक फैमिली टाइप फैमिली बना ले, जिससे हमारा डेली का रूटीन रहे कि भैया ये एक फैमिली है जो लगभग 20-25 मिनट एक साथ रहती है, एक साथ जुड़ी रहती है और वो अपने कार्य को, अपनी गति को आगे लेके जाती है, सिलेक्शन में अपना योगदान रखती है। चलिए मित्रों, सेकंड क्वेश्चन है, पाकिस्तान की संसद ने किस देश के खिलाफ निंदा प्रस्ताव पारित किया है? ये ये चर्चा में रहा तो मैं उम्मीद करता हूं हो सकता है उससे जुड़ा हुआ कोई क्वेश्चन आ जाए, इसके कारण में लाने की संभावना है। तो पाकिस्तान ने फ्रांस के खिलाफ एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है। अब पूरी कहानी समझे, हालाँकि मैंने कहानी पहले समझाई हुई है। हुआ क्या था, एक चार्ली हेब्दो, भैया ये चार्ली हेब्दो इस बार बहुत चर्चा में है, बहुत ज्यादा चर्चा में है और बड़े-बड़े काम हो रहे हैं इस चार्ली हेब्दो के कारण। तो आप क्या करें, इस चार्ली हेब्दो के बारे में याद रखें कि ये कहाँ की एक मैगजीन है भैया, कहाँ की है, फ्रांस की मैगजीन है। याद रखें दोस्तों, चार्ली हेब्दो बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूं। तो हुआ क्या, चार्ली हेब्दो ने एक मोहम्मद पैगंबर का एक कार्टून बनाया था, जिसके कारण ये चर्चा में रही। फिर क्या हुआ, उस मोहम्मद पैगंबर के कार्टून को सैमुअल पेटी, सैमुअल पेटी ये नाम भी जरूर याद रखें दोस्तों। सैमुअल पेटी एक इतिहासकार था, इतिहास का प्रोफेसर था। उसने क्या किया, स्कूल में इस चार्ली हेब्दो द्वारा बनाई गई विवादित, विवादित जो पेंटिंग थी उसे अपनी क्लास में दिखा दिया। तो क्लास में दिखाने से एक लड़के ने, एक स्टूडेंट ने उनकी हत्या कर दी। किनकी? सैमुअल पेटी की हत्या कर दी। और सैमुअल पेटी को कनाडा का, सॉरी, फ्रांस का सर्वोच्च अवार्ड लीजन डी ऑनर से नवाजा गया भैया। आप ये भी याद रखें, माने एक क्वेश्चन और बता दिया कि फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है, तो लीजन डी ऑनर। इस बार का किसे दिया गया है? सैमुअल पेटी को दिया गया है। तो मैं बता रहा था कि सैमुअल पेटी की जो हत्या की थी, इससे क्या है कि वहां के जो राष्ट्रपति है उन्होंने क्या किया, इस्लाम, इस्लामिक आतंकवाद है, उन्होंने इस वर्ड दिया एक इस्लामिक आतंकवाद। किसको? जो सैमुअल पेटी की हत्या की, इसे इस्लामिक आतंकवाद का रूप दे दिया। तो इस्लामिक आतंकवाद होने के कारण इससे जो मुस्लिम राष्ट्र है उन्होंने क्या किया, इसका विरोध किया। तो पाकिस्तान ने भी इसका विरोध किया। उन्होंने अपनी संसद में फ्रांस के खिलाफ क्या पारित किया है, निंदा प्रस्ताव पारित किया है। आप पूरी कहानी समझ पाए होंगे दोस्तों कि निंदा प्रस्ताव क्यों पारित किया है। उम्मीद करता हूं दोस्तों मैंने समझाने की कोशिश की है। यदि आपको ये बात समझ आई है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें कि हाँ मैं हमें क्वेश्चन नंबर दो की पूरी बात समझ आई है। यदि नहीं समझ आई तो मैं फिर बता दूंगा, एक छोटा वीडियो अलग से बना दूंगा, लेकिन आपको ये बात जरूर जरूर समझनी है क्योंकि इंपॉर्टेंट रहेगी आपको। यदि आपको इस बात पर अलग से वीडियो चाहिए दो पाँच मिनट का, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, वो भी मैं डाल दूंगा भैया। तो अभी एक कारण और चर्चा में रहा। फिर क्या हुआ कि जो पाकिस्तान के विदेश मंत्री है उन्होंने कहा कि जो फ्रांस में उच्चायुक्त है, वहां के जो उच्चायुक्त है उन्हें वापस बुला लो। लेकिन हुआ क्या भैया, तीन महीने से वो उच्चायुक्त की पोस्ट ही खाली है। मानी फ्रांस में कोई पाकिस्तान का उच्चायुक्त है ही नहीं। भैया देखो कितनी गहनियत की वो हरकत की है पाकिस्तान ने, इसके कारण चर्चा में रहा है दोस्तों। प्रत्येक बात नोट कर लें आपको। फ्रांस के भैया राष्ट्रपति कौन है? इमैनुअल मैक्रोन। कौन है भैया? इमैनुअल मैक्रोन। ये भी बात आप जरूर याद रखें। थर्ड क्वेश्चन है भैया, हाल ही में किस क्रिकेट बोर्ड के सभी सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया है? चलिए दोस्तों ये भी चर्चा में है तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन छप सकता है। तो हाल ही में दक्षिण अफ्रीका का पूरा क्रिकेट बोर्ड है, उसने सारे सदस्यों ने क्या दे दिया भैया? इस्तीफा दे दिया है। क्यों दिया है? हुआ क्या कि वहां के जो खेल मंत्री है, कहां के? दक्षिण अफ्रीका के खेल मंत्री ने इस बोर्ड के सदस्यों पर दुराचार और भ्रष्टाचार का आरोप लगा दिया। किसका? दुराचार और भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। हालांकि होता क्या है, जैसे अभी अपने इंडिया में क्या है, बीसीसीआई, होता माना जाता है भैया बीसीसीआई के हस्तक्षेप में सरकार नहीं आ सकती। ये आईसीसी जो हमारा इंटरनेशनल क्रिकेट संघ है, उसके द्वारा गाइडलाइन जारी की जाती है कि कोई भी सरकार वहाँ की क्रिकेट बोर्ड में अपना हस्तक्षेप नहीं करेगी। जबकि दक्षिण अफ्रीका में हुआ क्या था, वहाँ के खेल मंत्री ने यह कहा कि वहाँ के बोर्ड के सदस्य क्या कर रहे हैं, दुराचार और भ्रष्टाचार कर रहे हैं। हालाँकि आईसीसी के एक्शन में आने से पहले ही वहाँ के सदस्यों ने क्या कर दिया भैया, इस्तीफा दे दिया अपने पद से। उम्मीद करता हूँ ये भी बात आपको समझ आई होगी। आप, मैंने यहाँ दो नाम लिए हैं भैया, बीसीसीआई और आईसीसी, दोनों के बारे में आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आईसीसी की जो भी स्थापना, वहाँ के वर्तमान हेड, सीईओ जो भी होते हैं, वो सारे की सारी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है दोस्तों आपको। चलिए फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के उच्च न्यायालय ने अदालत की कार्रवाई लाइव स्ट्रीमिंग करने की घोषणा की है? भैया पहले समझते हैं ये वर्ड, इस क्वेश्चन में ये वर्ड ही हमारी अड़चन बन रहा है। लाइव स्ट्रीमिंग होता क्या है, जैसे कोई भी केस चल रहा हो, उस केस को यूट्यूब पर डाल दिया, क्या यूट्यूब पर लाइव कर दिया, और यूट्यूब पर लाइव करेंगे तो एक ऐसी चैट बन जाएगी जिसमें अनेकों लोगों का एक साथ क्या हो सकेगा, फैसला हो सकेगा। उम्मीद करता हूं लाइव, लाइव स्ट्रीमिंग आपको समझ आएगी। कुछ नहीं है, छोटा सा वर्ड है लाइव स्ट्रीमिंग। इसका मतलब है जो प्लेटफॉर्म है, जो जनता का प्लेटफॉर्म है, उस पर ही लाइव कर दिया जाएगा उसका फैसला, जिससे ताकि अनेक लोगों का एक साथ फैसला किया जा सके। तो ऐसा करने वाला भैया उच्च न्यायालय गुजरात उच्च न्यायालय। गुजरात उच्च न्यायालय ने यह किया है कि वहां के जो उच्च न्यायालय है वहां ने कर दिया कि लाइव स्ट्रीमिंग करने की घोषणा कर दी। दोस्तों मैंने आज तक गुजरात के बारे में आपको कम बताया, चलिए आज लिखते हैं अपन गुजरात के बारे में। सारे लोग जिसको जिसको सिलेक्शन चाहिए वो लिख लेगा, और जिसको मजा करना है वो तो मजे ही करेगा भैया। सिलेक्शन चाहिए वो एक एक पॉइंट को लिखेगा, इनमें से क्वेश्चन आने की प्रबल संभावनाएं रहेगी। मैं एक ऐसा कोशिश कर रहा हूँ, एक एक वीडियो लाने की कोशिश कर रहा हूँ भैया, या दो तीन वीडियो के रूप में, जिसमें क्या होगा कि आपका एक राज्य उठाया जाएगा, जैसे उत्तर प्रदेश। अब उत्तर प्रदेश से जो भी चर्चा में रहा हुआ है उसको आपको करवा दिया जाएगा एक साथ। ऐसा मैं कोशिश कर रहा हूं, जल्दी आपके सामने ये वीडियो आ जाएगा। अभी आप गुजरात के बारे में सुने भैया, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गुजरात की राजधानी गांधीनगर, वहां के वर्तमान सीएम विजय रूपाणी, वहां के वर्तमान जो राज्यपाल है आचार्य देवव्रत। उम्मीद करता हूं ये बात भी आपको समझ। वहां के दो राष्ट्रीय उद्यान है भैया, गिर और ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान, ये वहां के राष्ट्रीय उद्यान। गुजरात से भारत के ऐसा राज्य जिसकी सर्वाधिक तटीय सीमा है, सर्वाधिक तटीय सीमा वाला राज्य कौन सा है भैया? ये भी गुजरात है। नोट करें, ये बात नोट करें, समुद्री संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? लोथल। लोथल गुजरात में समुद्री संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। जबकि खिलौना संग्रहालय गांधीनगर, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, वहां स्थापित किया जाएगा। मैंने दो क्वेश्चन बोल दिए, समुद्री संग्रहालय और खिलौना संग्रहालय। और एक मैंने वर्ड पढ़ाया था भैया अलंग, ये क्या था भैया? शिप रिसाइकलिंग स्थान था, विश्व का सबसे बड़ा शिप रिसाइकलिंग यार्ड है ये। महिला उत्कर्ष योजना ये भी कहाँ की है? गुजरात की है। गिरनार रोपवे का अभी हाल ही में उद्घाटन किया है वहां, और गिरनार रोपवे भी कहाँ से है भैया? ये भी गुजरात से है। एक और योजना किसान सूर्योदय योजना भी कहाँ की है? गुजरात की है भैया।
एक और बात याद रखें, निर्यात तैयारी सूचकांक में भारत में पहला स्थान। देखें, ये बात जरूर याद रखें, मैं लास्ट में जो बोल रहा हूं वो नोट करें। निर्यात तैयारी सूचकांक में भारत का फर्स्ट राज्य कौन सा है भैया? गुजरात का है, पहला नोट कर लेना। दूसरा महाराष्ट्र है, लेकिन पहला गुजरात है निर्यात तैयारी सूचकांक में। ये बात भी आपको नोट कर लेनी है। उम्मीद करता हूं दोस्तों गुजरात के बारे में प्रत्येक बात आपको नोट कर ली होगी। आप वीडियो को पॉज करते रहें और अपने कॉपी में नोट करते रहें, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं भैया जो आप जितनी बार नोट करेंगे, जितने अपने दिमाग में कंठस्थ करेंगे, उतनी ही बढ़िया है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, हाल ही में ई बोर्डिंग को सक्षम करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? ये ई बोर्डिंग क्या है? जो भी अंतर्राष्ट्रीय यात्री है, ई बोर्डिंग क्या है वो समझाना चाह रहा हूं। जो भी अंतर्राष्ट्रीय यात्री है उनको क्या सुरक्षित यात्रा हो इसके बारे में बताएंगे कि भैया हमारा जो अंतर्राष्ट्रीय ये हवाई अड्डा है वो क्या करेगा, सुरक्षित यात्रा करवाने में आपको संभव रहेगा। ये कुछ ही नहीं है, बस सुरक्षित यात्रा, जो भी अंतर्राष्ट्रीय हमारे क्या रहेंगे, यात्री रहेंगे। तो इसमें हाल ही में ऐसा करने वाला हैदराबाद का एयरपोर्ट है भैया। हैदराबाद का एयरपोर्ट का नाम क्या है भैया? कम वीडियो को पॉज करें और अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। उम्मीद करता हूं सारे लोगों ने कमेंट कर दिया होगा। हैदराबाद का भैया मैं नाम बता देता हूं, वहां का जो एयरपोर्ट है उसका नाम है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कौन सा है भैया? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। भैया यहां से जो क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन नहीं है ना, उससे उतना ही इंपॉर्टेंट ज्यादा क्वेश्चन अभी मैं बोल रहा हूं भैया। हाल ही में एक रिपोर्ट आई है एयरपोर्ट काउंसिलिंग इंटरनेशनल की। किसकी? एसीआई, एयरपोर्ट काउंसिलिंग इंटरनेशनल। उस रिपोर्ट के अनुसार एशिया का सबसे सुरक्षित यात्रा के लिए मान्यता प्रदान की है किसे? राजीव गांधी एयरपोर्ट को। पुनः लाइन बोल रहा हूं, हाल ही में एक रिपोर्ट में एयरपोर्ट काउंसिलिंग इंटरनेशनल ने एशिया का सबसे सुरक्षित यात्रा के लिए एक मान्यता प्राप्त की है किसी एयरपोर्ट को? राजीव गांधी एयरपोर्ट को, जो कि कहाँ है? हैदराबाद में है भैया। सारी बात इस नोट कर लेंगे अपने नोटबुक में, अपने दिमाग में कहीं भी नोट कर लें, सीधा सीधा छपता रहेगा आपको। आपको तो क्या करना है, अपने को तो सिलेक्शन चाहिए और नोट करने की बात तो है ही, क्योंकि जितना आप मेहनत करोगे उतना ही आपकी मेहनत रंग लाएगी भैया। उम्मीद करता हूँ सारे लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा, और यदि पसंद आ रहा है दोस्तों तो मैं देख पा रहा हूं कि डेली वीडियो में व्यू तो आते हैं लेकिन आप वो नहीं कर पाते, क्या लाइक नहीं कर पाते। भैया इतने लोग यदि इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो क्या लाइक नहीं कर सकते वो? यदि वीडियो या तो उनको पसंद नहीं आ रहा या पसंद आ रहा है तो वो लाइक नहीं कर रहे। तो उम्मीद करता हूँ सारे लोग लाइक करेंगे आज। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में जेटा तूफान किस देश में आया है? भैया जेटा तूफान अमेरिका में आया है, और ये मैं आपको ताजुब हुआ, ये अमेरिका में इस साल का लगभग सत्ताईसवां अट्ठाईसवां तूफान है भैया। बहुत तूफान आते हैं कहाँ? अमेरिका में। वहां का एक तट है भैया लुइसियाना, मैं पुनः नाम लिख रहा हूँ, लुइसियाना तट, वहां पे ये टकराया। इसकी गति है 170 किलोमीटर प्रति घंटा, इसकी गति है भैया 170 पर किलोमीटर प्रति घंटा और लुसियाना तट से ये टकराया है। अब देखिए जापान और इंडोनेशिया भी लिखा है भैया। जापान है सर्वाधिक भूकंप वाला देश, भूकंपों का देश कहते हैं। सर्वाधिक भूकंप कहाँ आते हैं भैया? जापान में आते हैं। और सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश कौन सा है? तो भैया इंडोनेशिया है। सर्वाधिक ज्वालामुखी वाला देश या सर्वाधिक द्वीपों वाला देश भी इंडोनेशिया है। चलिए ये भी बात आपको समझ आएगी। अब अमेरिका की बात है ये भैया, अमेरिका के बारे में जानते हैं। अमेरिका में हाल ही में तीन नवंबर को क्या है भैया? चुनाव है। तो तीन नवंबर को चुनाव है तो वहां की दो पार्टियां हैं, एक है रिपब्लिकन पार्टी, एक है डेमोक्रेट पार्टी। सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन में पूछेगा रिपब्लिकन पार्टी से राष्ट्रपति चुनाव के पद के उम्मीदवार कौन है? तो वर्तमान वहां के जो राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, वो रिपब्लिकन पार्टी से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार है, जबकि उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार माइकल पेंस है। अब मैंने बता रहा हूं डेमोक्रेट, डेमोक्रेट पार्टी से बाइडन वहां के राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार है और कमला हैरिस, ये नाम नोट कर लेना भैया, कमला हैरिस क्योंकि ये भारतीय मूल की है, ये डेमोक्रेट पार्टी से अमेरिका में उपराष्ट्रपति पद की उम्मीदवार है भैया कमला हैरिस। ये कैलिफोर्निया से वर्तमान में सांसद भी है। कहां से? कैलिफोर्निया से वर्तमान में सांसद भी है भैया, ये नोट कर लेना क्योंकि इंडिया से संबंध है इनका। चलिए मित्रों सेवंथ नंबर क्वेश्चन, इस क्वेश्चन पे स्टार लगा ले भैया, ये आएगा आपके एग्जाम में जरूर आएगा ये क्वेश्चन, क्योंकि ये भैया जो पर्यावरण से संबंधित मुद्दे होते हैं या जो विश्व के संबंधित मुद्दे होते हैं वहां से क्वेश्चन आने की ज्यादा संभावना रहती है। तो संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन अवार्ड से किसे नवाजा गया है? तो ग्लोबल हिमालयन एक्सपीडिशन, ये एक ऐसी संस्था है भैया, ये कैसी संस्था है? ऐसी संस्था है जो पर्यटन, ये क्या पर्यटन करवाने की एक संस्था है। तो यहाँ से जो पर्यटन में रेवेन्यू आता है या पैसा जो कमाती है ये संस्था, वो पैसा क्या करती है? ग्रामीण इलाकों में सौर ऊर्जा लगा देती है। समझ पाए आप? ये संस्था क्या करती है, जो भी पर्यटन से पैसा आता है उसे अपने ग्रामीण या दुरुस्त स्थानों में क्या कर देती है, सोलर पैनल लगा देती है या सौर ऊर्जा लगा देती है, जिसके कारण ये चर्चा में रही। इसे हाल ही में किसी कौन सा अवार्ड मिला है? संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन अवार्ड मिला है भैया, पर्यटन के क्षेत्र से ग्रामीण क्षेत्र में सोलर ऊर्जा लगाने के कारण। चलिए मित्रों ये बात नोट कर लेना, इसमें समझाने की ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको नोट करके रखनी है अपने दिमाग में। हाल ही में अमाल क्लूनी चर्चा में रही है, इनका संबंध क्या है भैया? ये एक वकील है, महिला वकील है। अभी क्यों चर्चा में रही है जानते हैं इसके बारे में। ये एक महिला वकील है। हुआ क्या था, जो हमारा एशियाई देश है एक मालदीव, मालदीव की राजधानी माले है, ये मालदीव एक एशियाई देश है। इसने क्या किया, जो म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमान है, कौन से, ध्यान से समझे आप बात, म्यांमार में जो रोहिंग्या मुसलमान है उन पर जो अत्याचार या नरसंहार हुआ है, क्या बोल रहा हूं मैं, म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों पर जो नरसंहार हुआ है उसकी वजह से मालदीव ने क्या किया है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में क्या किया है भैया, केस किया है, या अपन कह सकते हैं कि वो पैरवी करेगी या कोई मुकदमा लड़ेगी। क्या बोल रहा हूं, पुनः बोल रहा हूं, मालदीव केस लड़ेगा, लेकिन लड़ेगा किनका, जो म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमान है उनके कारण, क्योंकि उन पर म्यांमार में क्या हुआ है, नरसंहार हुआ है उसके कारण।
तो ये जो अदालत में जो लड़ेगी मुकाबला कौन, मालदीव राष्ट्र, तो इसकी जो पैरवी करेगा या इसका मूल जो मुख्य वकील रहेगा वो रहेगी भैया अमाल क्लूनी। तो चर्चा में रही है भैया, याद रखना इसको। ये एक वकील है कहाँ की, मालदीव की, जो क्या करेगी, पैरवी करेगी अंतर्राष्ट्रीय संस्था में। और ये भैया ब्रिटेन की बहुत मोस्ट वकीलों में इनका नाम आता है, बहुत अच्छी वकील है, ये भी बात याद रखना। अब मैंने यहाँ बात लिया था, एक नाम लिया था अंतर्राष्ट्रीय अदालत, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है भैया, दे हेग। दे हेग नीदरलैंड में उसका हेडक्वार्टर। दे हेग एक नाम है, स्थान है और नीदरलैंड में है, जिसमें पंद्रह कुल जज होते हैं। कितने? पंद्रह जज होते हैं। उसमें एक दलबीर भंडारी भी है भैया, वहां के एक जज है दलबीर भंडारी, जो अपने कहाँ के, जोधपुर राजस्थान से संबंध है भैया। उनका कहाँ से संबंध है? जोधपुर राजस्थान है, जो कि दस साल के लिए, सॉरी नौ साल के लिए वहां अभी रीअपॉइंट हुए थे और दो हज़ार सत्ताईस तक वो वहां जज रहेंगे। ये भी बात आप याद रखना। मैंने कहा कितने जज होते हैं भैया? पंद्रह जज होते हैं। लेकिन यदि अदालत को शुरू करना है या कोरम पूरा करना है या गणपूर्ति पूरा करना है तो नौ जजों की जरूरत होगी। कितने जजों की? तो क्वेश्चन पूछ ले जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय अदालत में जो जज होते हैं उनका कोरम या गणपूर्ति कितनी होती है? तो नौ सदस्यों की गणपूर्ति होती है। चलिए मित्रों, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, ओहाका खादी चर्चा में है, इसका उत्पादन कहाँ से होता है? भैया ये चर्चा में रही है, क्यों रही है अभी बात करते हैं, पहले क्वेश्चन समझते हैं। ये मेक्सिको में इसका उत्पादन होता है। कहाँ से होता है भैया? मेक्सिको एक अमेरिकी देश है, जो अमेरिका कॉन्टिनेंट है, वहाँ का देश है, उत्तरी अमेरिका का ये देश है, जो कि अमेरिका के साथ भी क्या बनाता है, सीमा बनाता है। तो मेक्सिको में ये ओहाका खादी का उत्पादन होता है। ये ओहाका खादी भैया रसायन फ्री है, इसमें कोई भी रसायन का यूज नहीं है। इको फ्रेंडली मतलब पर्यावरण से हितैषी है, पर्यावरण हितैषी है, जबकि बॉडी फ्रेंडली यानी अपने जो शरीर पर फिट होने वाली या शरीर के लिए भी अच्छी है। तो इसके कारण ये चर्चा में रही। इसका मतलब ये अच्छी चीज़ है ओहाका खादी। इसका उत्पादन कहाँ होता है? मेक्सिको में। ये भारत में क्यों चर्चा में आई है? तो जो मन की बात करते हैं, मन की बात कौन करते हैं भैया? प्रधानमंत्री। जो अंतिम जो महीने का जो शनिवार होता है उस दिन क्या किया जाता है, मन की बात की जाती है। तो मन की बात में भारत के प्रधानमंत्री ने क्या की है, इसकी चर्चा की है। मैंने शनिवार बोला क्या, अंतिम दीतवार, सॉरी अंतिम दीतवार को ये मन की बात होती है जो प्रधानमंत्री करते हैं, उसमें इस ओहाका खादी का क्या है चर्चा में चर्चा किया था। और इसका संबंध भैया हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी से भी रहा है। इसके कारण मैंने यहाँ क्वेश्चन को आपको समझाना समझा, इसके कारण मैं लेकर आया हूँ। टेंथ नंबर क्वेश्चन इस पे लगा रहे स्टार भैया। हाल ही में डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020 किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है सतीश मिश्रा। सतीश रेड्डी नहीं, सतीश मिश्रा। सतीश मिश्रा कौन है भैया? एकदम इसका नाम कैसे सामने आ गया? तो ये लखनऊ में एक डॉक्टर है जो कि मलेरिया का, जो मलेरिया किसके कारण होता है? प्रोटोजोआ। जो जो मलेरिया का प्रोटोजोआ होता है उसका जीवन चक्कर के बारे में बताया है। इन्होंने क्या किया है, जो मलेरिया का प्रोटोजोआ होता है उसके जीवन चक्कर वो कैसे कितना दिन जीता है या पूरे जीवन चक्कर को समझाने की कोशिश की है सतीश मिश्रा ने। और ये कहाँ के? लखनऊ के। इनके कारण इनको डॉक्टर तुलसीदास चुंग अवार्ड 2020।
से नवाजा गया है। ये अवार्ड कौन देता है भैया? ये अवार्ड राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान अकादमी देती है। कौन? राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान अकादमी, जिसकी स्थापना 1961 में हुई और दिल्ली में उसका हेडक्वार्टर है। मैंने कहा यहाँ सतीश रेड्डी भी लिखा है भैया। सतीश रेड्डी कौन है भैया? डीआरडीओ के हेड है भैया, डीआरडीओ के हेड। संजय कोठारी भैया हमारे वर्तमान सतर्कता आयुक्त है संजय कोठारी। बार बार क्वेश्चन ला रहा हूँ, बार बार आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इसके कारण इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। चलिए मित्रों, आज का सेशन यहीं समाप्त करता हूँ। अपने 10 क्वेश्चन आज समाप्त हुए। उम्मीद करता हूँ 10 के 10 क्वेश्चन आपको समझ आए, अच्छे से समझ आए, आपको याद भी हुए होंगे कुछ भी। तो यदि आपको याद हुए हैं या समझ आए हैं तो आपको क्या करना है भैया, लाइक करना है और अपने दोस्तों में शेयर करते रहना है। अपनी एक फैमिली बनानी है भैया, मैं बार बार बोल रहा हूँ, एक फैमिली बनाए जिसके कारण अपना जुड़ाव बंधे। जुड़ाव रहेगा तो भैया आपको भी पढ़ने में मजा आएगा, समझने में मजा आएगा और मेरे को और अच्छा समझाने में या और अच्छे तरीके से समझाने में मजा आएगा। तो ये मेरी कामना रहेगी, ये कि, अ, फैमिली की तरह जुड़ाव बनाएं आप और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भैया, जितना भी लोग हैं, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बहुत कम लोग इसे लाइक करते हैं। क्या आपको पसंद नहीं आता? पसंद नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि हाँ इसके कारण हमें समझ नहीं आता या ये वीडियो पसंद नहीं है। चलिए मित्रों, आज का सेशन यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद आपको देखने के लिए, अ, वीडियो आपने देखा इसके लिए आपको धन्यवाद। लास्ट में जय हिंद, जय भारत।